नमस्कार दोस्तों स्वागत है आप सभी का इन एन स्टडी के हिंदी यूटूब चैनल पर चलिए स्टार करते हैं दोस्तों आज किस वीडियो में यूपी पुलिस जेल वर्डर और फायर मेंन के लिए और दोस्तों जैसा कि आप सभी जानते के वीडियो के लाश्ट में आप से कोस्टन्स पूछता हूँ और उसको आंसर आपको कमेंड बॉक्स में बताना होगा दोस्तों मैंनेकेडमी पर यह पढ़ाता हूँ अनकेडमी की प्रोफायल के लिंग डिस्क्रिप्शन दिया है तो आप एक बार जरूर से चेक कर लिजिए तो चलिए दोस्तों सटार्ड करते हूं और देख लिते हैं पहला कोसन्स तो पहला कोसन्स आपके सामने यह रहा मैं पहला कॉसंस तो आपका जो सही आंसर हो जाएगा वह हो जाएगा आपका सहारनपुर कौन सा है दोस्तो सहारनपुर तीसर आपसंस आपका बिल्कुल करेक्ट है छेतरफल के घटते किरम में सही बिकल्ब का चेन करें राजस्तान आप सभी जानते हैं सबसे जादा छेतर फल में राजस्तान है उसके बाद कौन सा है फिर कौन सा फिर कौन सा ये आपको बताना है तो देखो सबसे पहले आपका राजस्तान, फिर है आपका मद़ प्रदेश, फिर है आपका महराश्ट, फिर है आपका उत्तर प्रदेश, ठीक है तो देखो राजस्तान ठे हो गया मदपरदेस हो गया महाराष्ट ठीक है तीसरा उपसंस तक आपका बिल्कुल ठीक है हाँ फिर उसके बाद आपका उत्तर परदेस यानि की कौनसा उपसंस दूसरा उपसंस आपका बिल्कुल correct हो जाएगा बीच में आपका अंदर प्रदेश भी है तो दूसरा ही options आपका correct होगा उत्तर प्रदेश के सबसे दच्छनी और सबसे पस्चिमी जिला कौन सा है सबसे दच्छन वाला और सबसे पस्चिम वाला कौन सा जिला है तो अगर हम सबसे दच्छनी जिले की बात करें तो सबसे दच्छनी जिला कौन सा हो जाएगा रहो जाएगा आपका सूनवद्र और सबसे पस्चिमी जिला हो जाएगा आपका मुझफर नगर तो इस questions का तीसरा options correct हो जाएगा Next questions के पस्चिम में कौन से नदी काफी हद तक उत्तर प्रदेश की सीमा निर्दारित करती है चंबल, केन, गंगा या यमना तो जल्दी से पस्चिम में कौन से नदी ऐसी है जो काफी हद तक उत्तर प्रदेश की सीमा निर्दारित करती है उत्तर प्रदेश के बावर चेतर में किस परकार की मिद्रा पाई जाती है दल दिली, कंकریली, पत्रीली, महीन, जलोर, या भूर तो जल्दी से बतादेजिए कि उत्तर पर्दैस के बहावर छेतर में किस परिकार की मिद्रप आती है तो वह आपका कंकरीली तटा पतरीली दूसरा अपसन्स करेक्ट है उत्तर पर्दैस के किस जिले में सबसे कम बरसा होती है लेलितपुर जहां सी बाना या मत्रा तो जल्दी से बता देजे कि उत्तर प्रदेश का ऐसा कौन सा जिला है जहां सबसे कम बर्सा होती है तो उस जिले का नाम है मत्रा उत्तर प्रदेश का मत्रा जिला जहां सबसे कम बर्सा होती है नेक्ष्ट कोसंस दोस्तों के निम्न जिल्यों को उत्तर से दच्छन की और सही जमाईए जो उत्तर में है उत्तर में और सबसे दच्छन में कौन सा है यह हमको बताना है ठीक है और सारे जिल्यों दिये हैं उनको उत्तर से दच्छन की और जमाना है यह questions आप तभी कर पाओगे जब आपको तरप्रिजिस का map अच्छी तरीके से आता होगा बनना आप इस questions को छोड़ी देंगे तो सबसे answer हो जाएगा आपका सबसे सही दूसरा option सिद्धार्त नगर, संत रविदास नगर यह संत कवीर नगर, रविदास नगर नहीं है संत कवीर नगर, अंबेड कर नगर, फिर है संत रविदास नगर यानि कि दूसरा options correct है प्रवेस में पूर्व से पस्चिम की और बढ़ने पर बरसा की मातरा समानिता क्या होती है कम हो जाती है, बढ़ती है, कोई अंतर नहीं होता है, या पहले गड़ती है, फिर बढ़ती है तो आपका जो सही आंसर है, वो है आपका कम होती है यानि कि पहला options जो है, वो आपका बिल्कुल correct हो जाएगा next questions की तरफ चलते है परदेश के किस जले में सरवदिक वरसा होती है, यह हमसे पूछा गजा है वानदा वरानसी मुरादाबाद या गोरकपुर परदेश के किस जले में सरवदिक वरसा होती है, वानदा वरानसी मुरादाबाद या गोरकपुर तो दोस्तों अगर हम बात करें कि प्रदेश के उस जिले की जहां सबसे ज़्यादा वर्सा होती है तो उस जिले का नाम है गोरकपुर जी हैं दोस्तों गोरकपुर में सबसे ज़्यादा वर्सा होती है पर्देश की सबसे उची सोनकर और केमूर पारियां किन जिले में इस्ते थे हैं बांदा चितरकूट, मिर्जापूर सोनबदर, लेटपूर जांसी या महुवा हमीरपूर तो पर्देश की सबसे उची सोनाकर और केमूर पारियां किन जिलों में इस्ते थे हैं तो आपका जो सही आंसर हो जाएगा वैह हो जाएगा आपका मिर्जापूर और सोनवद्र यानि कि सोनाकर की पाड़ या मिर्जापूर में और केमूर की पाड़ यां सोनवद्र में इस्तित है बगेल खंड का कुछ बाग उत्तर प्रदेश के किस बुंदेल खंड ये चेतर में पढ़ता है ललतपुर जहांसी सोन बदर या चुत्रकूट तो जल्दी से बता देजिए कि बगेल खंड का कुछ बाग उत्तर प्रदेश के किस बुंदेल खंड ये चेतर में पड़ता है तो आपका जो सही आंसर हो जाएगा वैह हो जाएगा आपका सोन बदर कौन सा दोस्तो सोन बदर तीसरा ओपसंस आपका करेक्ट है उत्तर प्रदेश का कौन छेतर आग कल्ब की प्राचिंतम सेलों से निर्मित है बुंदेल खंड रुएल खंड सिवालेक या विद्ध्यान चल तो जल्दी से बता देजिए कि उत्तर प्रदेश का कौन छेतर आग कल्ब की प्राचिंतम सेलों से निर्मित है तो आपका सही आंसर है बुंदेल खंड यानि कि पहला आपसंस जो है वो आपका बिल्कल करेक्ट है उत्तर प्रदेश में सरवदिक वर्सा वाला चेतर कौन सा है अभी हमने जिला बताया था अब हम चेतर बताएंगे कौन सा चेतर है तराई चेतर, पूर्व गंगा चेतर, मद गंगा मैदान, पश्चिमी गंगा मैदान तो जल्दी से बता देजे कि उत्तर प्रदेश में सरवदिक वर्सा का चेतर कौन सा है तो उत्तर प्रदेश में सर्वदिक वर्षा का चेतर या आपका तहरा एपका तराई चेतर यानी कि पहला options जो है वो आपका बिर्गुल करेक्ट है कौन सा दोस्तो पहला options 2011 की जनगर्णा के अनुसर उत्तर प्रदेश की जन संक्या भारत की जन संक्या की कितनी प्रतीसत है 14 इसलब के 2% 15 इसलब के 5% 16 इसलब के 5% या 18.2% तो जल्दी से बता दिजीए कि 2011 की जनकरणा के अनुसर उत्तर प्रदेश की जन संक्या भारत की जन संक्या की कितनी प्रतीसत है तो आपका जो सही आंसर है वो आपका 16.5% यानि कि तीसरा उपसंस आपका बिल्कुल करेक्ट है नेक्स्ट है आपके निमने मैंसे सरवदिक छेतर फल वाला जिला कौन सा है सून बदर, सीता पूर, हर्दोई या लखीम पूर खीरी तो जल्दी से बता दिजी कि निमने मैंसे सरवदिक छेतर फल वाला जिला कौन सा है तो निम्ने मेंसे सरवदिक 6 तरफल वादा जिला है आपका लखिम पूर खीरी यानि कि चौता आपसंस आपका बिल्कुल करेक्ट है च्छेतर फल की दरश्टी से उत्तर प्रदेश का भारती राज्जों में कौन सा इस्तान है पिर्थम चतुरत तरतिय या सब्तम तो च्छेतर फल की दरश्टी से उत्तर प्रदेश का भारती राज्जों में कौन सा इस्तान है तो वह है आपका चतुरत तरतिय यानि कि चौता दूसरा आपसंस जो है वो आपका बिल्कुल करेक्ट है किस फसल के अत्तर प्रदेश पिर्थम इस्तान पर नहीं है की शस जलवाई उचेतरों में वरज्ट किया गया है 11, 9, 7 या उपरोक्त में से कोई नहीं तो उत्तर प्रदेश को कितने सस जलवाई उचेतरों में विवाजित किया गया है तो आपका जो सही आंसर हो जाएगा वे हो जाएगा आपका दूसरा यानि कि 9 उत्तर प्रदेश को नौ सस जलवायू चेतरों में विवाजित किया गया है नेक्ष्ट कोसंस आपके सामने उत्तर प्रदेश की प्रमुक्तिलहनी फसल कौन सी है सूरज मुकी, कुसम, राई सरसों या अलसी तो जल्दी से बता देजिए कि उत्तर प्रदेश की प्रमुक्तिलहनी फसल कौन सी है तो अगर हम बात करें दोस्तों उत्तर प्रदेश की प्रमुक्तिलहनी फसल के बारे में तो उस फसल का नाम है राई सरसों उत्तर प्रदेश की प्रमुक्ति लहनी फसल कौन सी है राई सर्सों लाश्ट कोश्टन से आपका कि उत्तर प्रदेश या भारत में उत्तर प्रदेश अगल्नी उत्पादन किस में रखता है उत्तर प्रदेश जो का चावल का बाजरे का या दालो का तो उत्तर प्रदेश जो अगलनी उत्पादन में पहले मैं ने आपको पड़ाया भी है ठीक है तो दोस्तो यह थे आपके 20 most important questions जो कि मैंने आज की इस वीडियो में आपको कवर करवा दिये अब आपको इमान दारी के साथ बताना है कि आपके इसमें कितने number आ रहे हैं अब दोस्तों मैं आपसे कोस्टन्स पूछने जा रहा हूं और उसका आंसर आपको कमेंड बॉक्स में बताना है तो आज का जो आपका कोस्टन्स है वो है आपके सामने कि उत्तर प्रदेश की सबसे महत्पूर नगदी फसल कौन सी है आलू गन्ना गेहू या दलहन तो सही आंसर जो है वो आपको कमेंड बॉक्स में बताना है कि उत्तर प्रदेश की सबसे महत्पूर नगदी फसल कौन सी है ठीक है तो ये इस कोस्टन्स का आंसर आपको कमेंड बॉक्स में बताना है और दोस्तों फिलाल की वीडियो में सिर्फ इतना ही अगर आपको वीडियो पसंद आए तो अपने दोस्तों के साथ उन दोस्तों के साथ कम से कम सेर कर दीजिए जो यूपी जेल वोडर और फायर मेर की तयारी कर रहे हैं एग्जाम डेट के बारे में मैं आपको बताऊं कि अभी भरती वूट की तरफ से कोई भी नोटिस नहीं है एग्जाम डेट का जैसे ही भरती वोड की तरफ से कोई भी नोटिस आएगा तो मैं आपको बता दूँगा क्योंकि मैं अगर किसी news paper की cutting बताता हूँ तो आप लोगों को बुरा लगता है इसलिए मैं भरती vote का ही notice आपको बताऊंगा जब कोई notice आएगा UP Jill Water के exam से related तो दोस्तों फिलाल की वीडियो में सिर्फ इतना है